देश में नोटबंदी के तीन साल बाद करेंसी सर्कुलेशन में तेजी देखी गई है.
डिमोनेटाइजेशन की बात करते हैं, इसमें सिर्फ पांच इसके पीछे कारण है।
लोकसभा में एक प्रश्न के जवाब में वित्त राज्यमंत्री अनुराग ठाकुर ने इसकी जानकारी दी.
दूसरा।
ठाकुर ने बताया कि मार्च दो हज़ार उन्नीस तक करेंसी सर्कुलेशन का आंकड़ा इक्कीस लाख करोड़ को पार कर गया. इससे पहले मार्च दो हज़ार अठारह में यह आंकड़ा अठारह लाख करोड़ था. वित्त राज्य मंत्री के मुताबिक नोटबंदी से पहले करीब सोलह लाख करोड़ रुपए के मूल्य के नोट चलन में थे. गौरतलब है कि मोदी सरकार ने डिजिटल ट्रांजैक्शन पर जोर देते हुए आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को नोटबंदी का ऐतिहासिक फैसला लिया था.